Hello everyone, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे आपका CSAT में Coding & Decoding, यानी रीजनिंग का एक टॉपिक है और जिसका हम आज पहला लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट, इस लेक्चर की पीडीएफ और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िएगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ये आपका CSAT Revision शेड्यूल है, ठीक है, जिसमें हम आपको वीक में चार दिन ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे दोपहर बारह बजे चार क्लासेस जो CSAT की क्वांट, इंग्लिश और रीजनिंग की प्रोवाइड करते हैं। ये आपकी तैयारी में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी अगर आप इनको अच्छे से देखते हैं तो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट कर लेते हैं Coding & Decoding। तो Coding & Decoding चैप्टर्स के अंदर जो क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे उसमें तीन टाइप की कोडिंग हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। पहली होगी लेटर कोडिंग। लेटर कोडिंग में किसी भी लेटर्स को या वर्ड को दूसरे लेटर्स के साथ कोड किया गया होगा, तो वहां हमें लॉजिक ढूंढना होगा। दूसरा होगा नंबर कोडिंग। नंबर कोडिंग में किसी भी वर्ड या लेटर को, जैसे मैंने कहा कि सी की कोडिंग सत्तर है, ठीक है, तो ऐसे ही किसी की भी कोडिंग पूछ लेगा, यहाँ भी एक लॉजिक छुपा होता है, ठीक है। और मिक्स कोडिंग के अंदर वो लेटर, नंबर, ठीक है, और इसके अलावा सिंबल, इन सब का यूज करके आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो सारा खेल किसका है, लॉजिक्स का है। तो ये टोटल छः सात लॉजिक होते हैं जिनके आधार पे इनको कोड करना, कोड करके इन लॉजिक्स को पहचानना आसान होगा, ठीक है। वो क्या लॉजिक होते हैं उन्हीं को हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो लेटर कोडिंग में आपको, आपके लिए ज़रूरी है वो ये है कि आपको इन अल्फ़ाबेट्स की प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, ठीक है। जैसे ए वन होता है, ठीक है, बी टू होता है, सी थ्री होता है, डी फोर होता है, ई फाइव होता है, एफ सिक्स होता है, जी सेवन होता है, एच एट होता है, I nine होता है, जे टेन होता है, के इलेवन होता है, एल ट्वेल्व होता है, एम थर्टीन होता है, एन फोर्टीन होता है, ओ फिफ्टीन होता है, पी सिक्सटीन होता है, क्यू सेवनटीन होता है, आर एटीन होता है, एस नाइनटीन होता है, T twenty, U twenty one, V twenty two, W twenty three, X twenty four और वाई ट्वेंटी फाइव और जेड आपका ट्वेंटी सिक्स होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। याद करने का एक तरीका क्या हो सकता है, देखो वैसे तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बट एक वर्ड होता है इजोटी, ठीक है, इसके आसपास के वर्ड याद रख लो बस। इजोटी की प्लेस वैल्यू क्या होती है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस, ठीक है। इन्हीं के आधार पे दूसरे की बना लो। जैसे हमारे पास EduTap है, ठीक है, EduTap की जो प्लेस वैल्यू वो क्या होगी, देखो ई की फाइव होती है और ई से पहले डी, डी, ई, डी, तो डी से पहले आता है यू, टी, यू, तो यू ट्वेंटी वन हो गया, टी ट्वेंटी होता है, ए वन होता है, पी, अब देखो पी क्यू, ओ पी, तो ओ फिफ्टीन होता है, तो पी सिक्सटीन होगा। तो इस तरीके से आपको एक स्टेटमेंट लिखनी है ठीक है, स्टेटमेंट लिख लो दो या तीन लाइन की और उसको दस मिनट उनकी प्लेस वैल्यू लिख दो, तो ये सारे वर्ड आपके जहन में फिट हो जाएंगे। ठीक है, वैसे तो बहुत तरीके हो सकते हैं। जी सेवन, ये देखो ये सेवन होता है, जी ऐसे आता है, एम है तो ये थ्री जैसा होता है तो थर्टीन होता है, डब्ल्यू इसका उल्टा होता है तो ट्वेंटी थ्री होता है। बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। एच है एट होता है, ऊपर नीचे से बंद कर दो। बट मुझे नहीं लगता कि इन सब चीज़ों पे ज़्यादा अमल करने की ज़रूरत है। आप ये याद रखिए और इसके आसपास ये आते सबको होते हैं बट इंस्टेंटली दिमाग में नहीं आते। बस इसकी मदद से आप इन सबको याद कर लो और एक दिन दस मिनट प्रैक्टिस कर लो, दो तीन स्टेटमेंट लिखो और उन सबकी प्लेस वैल्यू लिख दो, आपके जहन में सेट हो जाएंगे। ठीक है ना। चलो नेक्स्ट, आज हम तीन पैटर्न पे बेस्ड क्वेश्चन पढ़ेंगे। एक होता है फॉरवर्ड पैटर्न, ठीक है, एक होता है रिवर्स पैटर्न और एक होता है क्रॉस पैटर्न। ये है क्या? देखो जैसे हैंड को कोड किया गया है आई बी ओ ई, तो मुझे कैसे पता चलेगा यहाँ कौन सा पैटर्न यूज हो रहा है? सबसे पहले इनकी प्लेस वैल्यू लिखो। जैसे एच की प्लेस वैल्यू एट होती है, ए वन होता है, एन फोर्टीन होता है, डी फोर होता है, अब आई नाइन होता है, बी टू होता है, ओ फिफ्टीन होता है और ई फाइव होता है। अब जैसे ही प्लेस वैल्यू लिखोगे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ तो प्लस वन हो रहा है, अच्छा इसमें भी प्लस वन हो रहा है, इसमें भी प्लस वन हो रहा है, इसमें भी प्लस वन हो रहा है। तो ये जरूरी नहीं है कि प्लस वन ही होगा, प्लस टू भी हो सकता है, ऑल्टरनेट पे plus one, plus two, plus one, two plus ऐसे हो सकता है, नेगेटिव माइनस भी हो सकता है, minus one, minus two, alternate भी हो सकता है, प्लस और माइनस एक साथ भी हो सकते हैं। तो मतलब फॉरवर्ड का मतलब है कि सामने वाले के साथ क्या किया गया हो, कोड किया गया हो, और वो लॉजिक आपको देखना है। ठीक है, फिर आता है रिवर्स पैटर्न। रिवर्स में क्या है, ये जैसे एच एट है, ए वन है, एन फोर्टीन, डी आपका फोर है, तो ई फाइव है, ओ फिफ्टीन है और बी आपका टू है, तो आई नाइन है। रिवर्स का मतलब है कि लास्ट वाले के साथ, फर्स्ट को लास्ट के साथ, सेकंड को सेकंड लास्ट के साथ, थर्ड को थर्ड के साथ और फिर इसको इसके साथ। और ये भी लॉजिक यूज हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है, प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है। इसको रिवर्स पैटर्न बोलते हैं। एक होता है क्रॉस पैटर्न, जैसे एच एट है, ए वन है, एन फोर्टीन है, डी फोर है, बी टू है, आई नाइन है, ई फाइव है, ओ फिफ्टीन है। क्रॉस पैटर्न का मतलब यहाँ पे क्रॉस कर दिया, देखो eight plus one nine, one plus one two, fourteen plus one fifteen, four plus one five. तो क्रॉस पैटर्न टाइप यूज, जरूरी नहीं ऐसा ही होगा, तीन वाला भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, पांच वाला भी हो सकता है, ठीक है कि इस तरीके से हो, तो कितना भी हो। ये आप जब इनकी प्लेस वैल्यू लिखेंगे तो देख के, अगर आपने पहले पढ़ा होगा ना, समझ में आ जाएगा बड़े आराम से। क्लियर है सभी को? चलो देखो क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं कुछ, तब आपको पता चलेगा। तो ये तीन लॉजिक हम आज की क्लास में डिस्कस कर रहे हैं और चार पांच लॉजिक और होते हैं वो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, इन पे बेस्ट क्वेश्चन देखो। In a certain language write is written as this, write W R I T E को कोड किया गया किसके साथ, वी क्यू H S D के साथ। तो then in the same way might will be coded as, तो माइट की कोडिंग क्या होगी ये आपको बतानी है। देखो डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री होता है, आर एटीन होता है, I nine होता है, टी ट्वेंटी होता है और ई आपका फाइव होता है, वी ट्वेंटी टू होता है, क्यू सेवनटीन होता है, एच एट होता है, एस नाइनटीन होता है, डी फोर होता है। अब देखते ही पता चल गया कि ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी टू तो माइनस वन हुआ है, एटीन से सेवनटीन माइनस वन हुआ है, नाइन से एट माइनस वन हुआ है, ट्वेंटी से नाइनटीन माइनस वन हुआ है, फाइव से फोर माइनस वन हुआ है। तो सेम यहाँ भी एम थर्टीन होता है, I nine होता है, जी सेवन होता है, एच एट होता है, टी ट्वेंटी होता है। माइनस वन करोगे ट्वेल्व, ट्वेल्व पे एल होता है, माइनस वन करोगे एट, एट पे एच होता है, सेवन से माइनस वन करोगे सिक्स, सिक्स पे एफ होता है, माइनस वन करोगे जी, माइनस वन करोगे तो एस। तो जो कोड बन गया इसका L H F G S बन जाएगा, ठीक है ना। यानी कि जैसे ही प्लेस वैल्यू आप लिखोगे आपको कोड पता चल जाएंगे, लॉजिक पता चल जाएंगे, फिर बनाना आसान होगा। जैसे नेक्स्ट देखो, in a certain language chair is written as this, in the same way table will be coded as. अब चेयर है C H A I R, chair को कोड किया गया भाई ई जे सी के टी के साथ, तो टेबल की कोडिंग क्या होगी, क्लियर है। अब सी थ्री होता है, एच एट होता है, ए वन होता है, I nine होता है, आर एटीन होता है, ई फाइव होता है, जे टेन होता है, सी थ्री होता है, के इलेवन होता है और टी आपका ट्वेंटी होता है। तो इस बार क्या हुआ है, प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू, यहाँ भी प्लस टू। तो टी ट्वेंटी होता है, ए वन होता है, बी टू होता है, एल ट्वेल्व होता है और ई फाइव होता है। प्लस टू करोगे ट्वेंटी टू पे वी होता है, V, A one plus two three, three पे सी होता है, टू प्लस टू फोर पे डी होता है, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन पे एन होता है, फाइव प्लस टू सेवन पे जी होता है। तो V C D N G, ये आपकी यहाँ से कोडिंग हो जाएगी। क्लियर है सभी को भाई? चलिए next question. In a certain language Shyam is written as this, in the same way Pinku will be coded as. अब जो श्याम है S H Y A M, Shyam is written as J X V E P, तो in the same way Pinku P I N K U, Pinku will be coded as. S क्या होता है, नाइनटीन होता है, एच एट होता है, वाई ट्वेंटी फाइव होता है, ए वन एम आपका थर्टीन होता है, जे आपका टेन होता है, एक्स आपका ट्वेंटी थ्री होता है, सॉरी ट्वेंटी फोर होता है, वी आपका ट्वेंटी टू होता है, ई फाइव होता है और पी आपका सिक्सटीन होता है। ठीक है भाई, अब यहाँ पे देखो कि क्या यूज हो रहा होगा। तो अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपका रिवर्स पैटर्न यूज हो रहा है। देखो 19 माइनस थ्री करेंगे 16, 8 माइनस थ्री करेंगे 5, 25 माइनस थ्री करेंगे 22, 1 माइनस थ्री करेंगे 24 और 13 माइनस थ्री करेंगे तो 10। तो माइनस थ्री माइनस थ्री और रिवर्स पे यूज हो रहा है। तो P आपका 16 होता है, I nine होता है, N फोर्टीन होता है, K इलेवन होता है, U twenty one होता है। तो माइनस थ्री करोगे सोलह माइनस तीन तेरह पे M होता है, I nine minus three six पे F होता है, फोर्टीन माइनस थ्री इलेवन पे के होता है, के माइनस थ्री एट पे आपका एच होता है, ठीक है। और एन फोर्टीन माइनस थ्री, अच्छा ये तो ले लिया हमने, अच्छा यू लेना था ना अभी, तो U twenty one minus three eighteen पे आर होता है, तो R H K F M. P से सोलह माइनस तीन, फिर नौ माइनस तीन, चौदह माइनस तीन, ग्यारह माइनस तीन और फिर इक्कीस माइनस तीन अट्ठारह। क्लियर है भाई? बहुत इजी है, बट प्लेस वैल्यू का खेल है, थोड़ा सा याद होगी तो आसान है पेपर के अंदर बनाना, ठीक है, अदरवाइज बहुत सारी दिक्कतें आ सकती है, ठीक है ना। देखो next, mothers will be coded as M O T H E R S. Mothers की कोडिंग है भाई O L V E G O U, ठीक है। तो हमें बताना है कि ब्रोट की कोडिंग क्या होगी, B R O U G H T. अब देखो एम आपका थर्टीन होता है, ओ फिफ्टीन होता है, टी ट्वेंटी होता है भाई, एच एट होता है, ई फाइव होता है, आर एटीन होता है, एस नाइनटीन होता है, ओ फिफ्टीन होता है, एल ट्वेल्व होता है, V twenty two, E five, G seven, O fifteen, U twenty one. अब यहाँ पे क्या कोड यूज हो रहा होगा, ठीक है, अब ये देखने वाली बात है। अब अगर यहाँ से देखूं तो प्लस टू हो रहा है, अगर यहाँ से देखूं तो माइनस थ्री हो रहा है, फिफ्टीन से ट्वेल्व पे गया माइनस थ्री, फिर ट्वेंटी से ट्वेंटी टू के लिए प्लस टू, एट से फाइव गया तो माइनस थ्री, फाइव से सेवन गया तो प्लस टू, एटीन से फिफ्टीन पे माइनस थ्री, नाइनटीन से ट्वेंटी वन पे प्लस टू। तो यानी एक बार क्या हो रहा है, प्लस टू, फिर माइनस थ्री, फिर प्लस टू, फिर माइनस थ्री, फिर प्लस टू, फिर माइनस थ्री और फिर प्लस टू। अब बी टू होता है, टू प्लस टू, डी पे फोर, आर एटीन होता है, एटीन माइनस थ्री फिफ्टीन पे ओ, ओ फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन प्लस टू सेवनटीन पे क्यू, यू ट्वेंटी वन होता है माइनस थ्री पे एटीन पे आर, जी सेवन होता है प्लस टू नाइन पे आई, एच एट होता है माइनस थ्री फाइव पे ई, टी ट्वेंटी होता है प्लस टू करोगे तो वी, तो D O Q R I E V. आप करते हो ऑप्शन से चेक, आप करते हो ए बी सी डी लिख करके चेक, तो वो तो थोड़ा सा फिर कभी कभी गुमराह भी हो जाते होंगे, एक आध क्वेश्चन गलत भी आ जाता होगा, बट यहाँ से डेफिनेटली आप जैसे आंसर निकालोगे ऑप्शन में देखकर धड़ाक से आंसर मार दोगे, ठीक है ना। चलो next, in a certain language dancer is written as this, in the same way public will be coded as. अब जो डांसर है देखो D A N C E R, dancer को कोड किया गया है D G E P S F से, तो हमें बताना है कि पब्लिक को किससे कोड करें, ठीक है। D four A one N fourteen C three E five R eighteen, D four G seven E five P sixteen S nineteen F six, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया कि सेम से सेम पे तो नहीं जाएगा क्योंकि आगे डिफरेंस बहुत है, ठीक है। लेकिन देखते ही मुझे ये भी समझ में आ गया कि यहाँ पे क्रॉस पैटर्न यूज हुआ है, फोर से four plus three seven, one plus four three, यानी प्लस थ्री हो रहा है। अगर यहाँ से देखूँ तो फोर्टीन से सिक्सटीन, थ्री से फाइव, तो इसमें प्लस टू हो रहा है। ये फाइव से सिक्स और ये एटीन से नाइनटीन, यहाँ प्लस वन हो रहा है, तो यहाँ प्लस थ्री होगा, तो यहाँ प्लस टू होगा और यहाँ प्लस वन होगा।
अब पी सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन प्लस थ्री करोगे नाइनटीन पे एस होता है। यू ट्वेंटी वन होता है, twenty one plus three twenty four पे एक्स होता है। अब बी टू होता है, टू प्लस टू फोर पे डी होता है। एल ट्वेल्व होता है, twelve plus two fourteen, fourteen पे एन होता है। आई नाइन होता है आपका, नाइन प्लस वन टेन पे जे होता है। सी वन प्लस वन डी, तो X N X S N double D J, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बस आइडेंटिफाई करना है, प्लेस वैल्यू दिखते ही पता चल जाएगा कि लॉजिक क्या यूज हो रहा है। ठीक है ना। देखो नेक्स्ट, जैसे in a certain language rail is written as this, rail R A I L को कोड किया गया के सी टी एन के साथ, तो in the same way read will be coded as, ठीक है, तो आर एटीन होता है, ए वन होता है, आई नाइन होता है, एल ट्वेल्व होता है, के आपका इलेवन होता है, सी थ्री होता है, टी ट्वेंटी होता है और एन आपका फोर्टीन होता है भाई। ठीक है, तो यहाँ पे क्या यूज हो रहा होगा, जरूरी नहीं है। अब देखो यहाँ पे एक लॉजिक ऐसा यूज हो रहा है कि एटीन प्लस टू कितना हो गया ट्वेंटी, नाइन प्लस टू इलेवन और वन प्लस टू थ्री, और यहाँ पे सिंगल प्लस टू, तो ऐसे ही ये प्लस टू, तो डी में plus two, four plus two six पे क्या हो गया एफ, तो R eighteen plus two twenty, twenty पे होता है T, A plus two three C हो गया, और ई फाइव प्लस सेवन तो सी जी टी एफ, यानी कि क्रॉस पैटर्न के साथ एक स्ट्रेट पैटर्न, फॉरवर्ड पैटर्न भी यूज हो रहा था, तो मिक्स करके भी वो यूज कर देगा बड़े आराम से। ठीक है ना। चलिए, तो ये दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है भाई। ठीक है, इस क्वेश्चन का आपको कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर करना है कि बताइए कमेंट सेक्शन में कि टेम्पल की कोडिंग क्या होगी। और एक क्वेश्चन ये है आपके पास, ये भी आपके लिए होमवर्क है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि यहाँ पे पेंटर की कोडिंग क्या होगी। क्लियर है सभी को? चलिए, तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया सेशन से जुड़ने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।